Hello and welcome great academy के ऑनलाइन पोर्टल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है MD Shami. एग्जाम की डेट्स आ चुकी हैं बच्चों, तो हमें ये यकीन है और ये भरोसा है कि आप लोग का जो प्रिपरेशन है CRM का, आप बहुत अच्छे से कर रहे हैं, क्योंकि हमें जो टेलीग्राम में बच्चे स्कोर शेयर कर रहे हैं, इनका परफॉर्मेंस बहुत ही इम्प्रूव हुआ है। तो ये परफॉर्मेंस देख के हमें बहुत ही खुशी होता है कि रैंक टेन के अंदर बच्चों का रैंक आ रहा है। तो ये टेस्ट सीरीज़ आप लोग देते रहिए बच्चों, ऐसे ही लगे रहिए। जिन बच्चों ने हमारे पॉइंट्स, एक एक पॉइंट्स को ध्यान दिया है, उनका परफॉर्मेंस अच्छा होना ही होना है। तो जो आज का लेक्चर है बच्चों, वो दो से तीन नंबर का क्वेश्चन इसमें आएगा ही आएगा। तो अगर आप बारह में से आठ नंबर ला रहे हैं तो तीन नंबर और ऐड हो जाएगा, यानी कि आप ग्यारह नंबर स्कोर कर सकते हैं। और अगर आप नौ नंबर ला रहे हैं तो तीन नंबर अगर इसका ऐड हो जाएगा तो आप टोटल बारह में से बारह लेके आएंगे। तो बच्चों, एक एक पॉइंट को आप लोग को ध्यान से सुनना है, एक एक चीज़ों को मैं डिटेल में बताऊंगा, स्किप नहीं करना है आप लोगों के लिए। जब आप अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं बच्चों तो हमें ये खुशी होता है, और जो हमने मेहनत किया है, जो भी कंटेंट आप लोग को प्रोवाइड किया है, तो हमें और मेहनत करने का मन करता है। तो ये लेक्चर मिला के आपके टोटल दो लेक्चर्स आएंगे और आपका CRM कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोग को एकदम टेंशन नहीं लेना है बच्चों, आपका टाइम मैं बचाना चाहता हूँ, जो भी हमारे टीम का मकसद है, ताकि आपका टाइम बच सके, आपको रिवीजन का बढ़िया टाइम मिल सके। तो लेक्चर्स को बहुत ही जल्दी कंप्लीट कर दिया जाएगा। आप लोग एक एक पॉइंट को ध्यान दीजिएगा, एकदम से आप लोग का परफॉर्मेंस जो है एग्ज़ाम में बहुत ही अच्छा होने वाला है बच्चों। जो भी बच्चे लेक्चर्स पे एक ध्यान नहीं देते हैं, उनको मेरा ये सजेशन है कि आप एक एक पॉइंट को सुनिए, तभी आप उसको रिमेंबर रख पाएंगे और एग्जामिनेशन में देखते ही टिक कर पाएंगे। तो चलिए बच्चों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं Payne's five Process Model, ये क्या होता है, इसका जो मेन फोकस है वो कस्टमर एक्विजिशन से रिटेंशन पे है। तो ये किस तरीके से किया जाता है इसको हम लोग समझेंगे और इसके एप्लीकेशंस को भी जानेंगे। साथ में हम लोग Gartner's Competency Model को भी पढ़ेंगे, उसके लिमिटेशंस को भी जानेंगे और Dendogramme टूल जो CRM में इस्तेमाल किया जाता है कस्टमर सेगमेंटेशन के लिए, उसको भी पढ़ेंगे किस तरीके से किया जाता है, और कुछ एक्रोनिम्स जो आपको पूछे जाते हैं एग्जाम्स में उसको भी हम लोग पढ़ेंगे। तो ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट class होने वाला है आपका बच्चों, एकदम आप लोग ध्यान दीजिएगा एक एक पॉइंट को। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। देखिए, अब हम लोग समझते हैं सबसे पहला टॉपिक जो है Payne's five Process Model. तो जैसा कि मैंने आपको idic model, qci model और value chain model बताया है, उसी तरीके से Payne's five Process Model जो है बच्चों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है CRM का। ये एक तरह से एक इतना इंपॉर्टेंट है कि हम कस्टमर को किस तरीके से एक्वायर करेंगे, किस तरीके से उसको रिटेन अपने पास रखना है, ये मॉडल हमें एक प्रोसेस प्रोवाइड करता है और एक परफेक्शन प्रोवाइड करता है। जैसा कि आपने देखा कि qci मॉडल में हम कस्टमर मैनेजमेंट एक्टिविटी पे फोकस करते हैं और value chain model में हम लोग कस्टमर पे फोकस करते हैं और idic model में हम लोग कस्टमर सेटिस्फैक्शन पे फोकस करते हैं। उसी तरीके से Payne's 5 Process Model में हम लोग customer acquisitions and customer retention में फोकस करते हैं। एक्विजिशंस का मतलब होता है बच्चों कि कस्टमर को अपने कंपनी की तरफ लेके आना, अपने प्रोडक्ट की तरफ खींच के लेके आना। तो ये जो है ये पांच प्रोसेस से गुजरता है, एक्चुअली छह प्रोसेस से गुजरता है। तो जो पांचवा छठवां वो एक ही प्रोसेस है, इसलिए हमने पांच प्रोसेस बोला बच्चों। ये जो है ये एंड्रयू पेन एंड पेनी फ्रो के द्वारा दिया गया था 2005 में। ये बहुत ही कारगर प्रोसेस है कस्टमर को रिटेन रखने के लिए, एक्वायर करने के लिए। तो पहला जो प्रोसेस है, जैसा आपके यहाँ देख रहे होंगे बच्चों इस मॉडल में, स्ट्रेटेजी डेवलपमेंट प्रोसेस। तो स्ट्रेटेजी डेवलपमेंट प्रोसेस में हम लोग क्या करते हैं बच्चों, दो तरह की स्ट्रेटेजी को सेट करते हैं। पहला होता है बिजनेस के लिए हमारे जो भी स्ट्रेटेजी हम बनाते हैं और कस्टमर स्ट्रेटेजी जो होती है। तो बिजनेस स्ट्रेटेजी में हम लोग क्या करते हैं बच्चों, अपने बिजनेस के इम्प्रूव करने के लिए वहाँ पे इम्प्रूव कैसे करें, अपने टीम्स जो हमारे हैं, सेल्स टीम हो गया, मैं, मार्केटिंग टीम हो गया, आईटी टीम हो गया, जो भी हमारे मैनेजर्स हैं, डिलीवरी टीम हो गया, मैन्युफैक्चरिंग टीम हो गया, इन सब के किस तरीके से ये काम करेंगे, किस तरीके से इन्हें हमें काम लेना है अपने बिजनेस के लिए, किस तरह के प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करना है, इन बातों पे ध्यान देते हैं। और कस्टमर स्ट्रेटेजी में क्या करते हैं, हम कस्टमर के सेटिस्फैक्शन को, एक्सपीरियंस को ध्यान देते हैं, उन्हें कैसे हमें अपने प्रोडक्ट के पास लेके आना है, जो प्रोडक्ट्स हम बना रहे हैं उनके लिए कैसे वैल्यूबल हो सके, इन चीज़ों पे ध्यान देते हैं। दूसरा जो प्रोसेस है बच्चों, वैल्यू क्रिएशन प्रोसेस। तो वैल्यू क्रिएशन प्रोसेस में हम लोग क्या करते हैं, वैल्यू क्रिएट करते हैं। वैल्यूज़ को अपने बिजनेस के लिए क्रिएट करेंगे और कस्टमर के लिए क्रिएट करेंगे, ताकि हमारे बिजनेस के लिए भी वैल्यू को ऐड करें जो प्रोडक्ट हम लॉन्च करने वाले हैं, और वो कस्टमर के लिए भी वैल्यूएबल हो। अगला जो प्रोसेस है बच्चों, मल्टी चैनल इंटीग्रेशन प्रोसेस। तो मल्टी चैनल इंटीग्रेशन प्रोसेस में हम लोग क्या करते हैं, जो भी हमने बिजनेस स्ट्रेटेजी सेट की है, कस्टमर स्ट्रेटेजी को सेट किया है, उसको, उसका जो आउटपुट है और जो वैल्यू क्रिएशन का आउटपुट है, इन सब का इनपुट हम मल्टी चैनल इंटीग्रेशन में दे देते हैं और ये सारी चीज़ों को इंटीग्रेट कर देता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि जब अमेजोन का एप्लीकेशन आप यूज करते हैं तो उसमें जो भी आप कस्टमाइजेशन करते हैं, फिल्ट्रेशन करते हैं, सिलेक्शन करते हैं या पेमेंट करते हैं, इन सब का इंटीग्रेशन एक ही जगह होता है ताकि सिंगल क्लिक में आप सारी चीज़ों को कर सकें। इसी तरीके से अगला जो प्रोसेस है बच्चों, परफॉर्मेंस असेसमेंट प्रोसेस। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं कि परफॉर्मेंस के ऊपर मॉनिटरेशन करते हैं ताकि हमारा जो परफॉर्मेंस है वो इम्प्रूव हो सके। जो भी प्रोडक्ट्स हम दे रहे हैं कस्टमर को, उसका परफॉर्मेंस कैसा है, प्रोडक्ट्स कितना बिक रहा है, कितना नहीं बिक रहा है, कस्टमर सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है, परफॉर्मेंस असेसमेंट प्रोसेस में हम लोग परफॉर्मेंस को मॉनिटर करते हैं कि जो भी प्रोडक्ट्स हम लॉन्च कर रहे हैं वो प्रोडक्ट हमारे कितने कस्टमर्स को लेके आया, कितने कस्टमर जो पहले से थे वो रिटेन रहे हैं, कहीं गए नहीं हैं। तो इन चीज़ों को हम मॉनिटर करते हैं। और जो भी हमारे एम्प्लॉयज़ हैं, सेल्स टीम या marketing team, IT department, delivery team, जितने भी टीम्स हैं हमारे पास, मैन्युफैक्चरिंग टीम, सबकी परफॉर्मेंस को मॉनिटर करना पड़ता है ताकि अपनी परफॉर्मेंस को हम इम्प्रूव कर सकें। अगला जो है वो इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट है। जो भी इंफॉर्मेशन हमारे पास आ रहे हैं प्रोडक्ट से रिलेटेड या बिजनेस से रिलेटेड या कस्टमर से रिलेटेड, इन चीज़ों को मैनेज करना, एक जगह इकट्ठा करना, इनको कैटेगराइज करना, ये हम इस प्रोसेस में करते हैं। तो इंट्रोडक्शन आप लोग को समझ में आ गया होगा बच्चों। पेन्स फाइव प्रोसेस में कितनी प्रोसेस इन्वॉल्व हैं, इसका फोकस क्या है। इसका फोकस जो है कस्टमर एक्विजिशन एंड रिटेंशन पे है। कस्टमर को हम लोग कैसे एक्वायर करें, कैसे रिटेन रखें, तो जो भी प्रोसेस इसमें इन्वॉल्व हैं एक एक करके हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। जो भी बेसिक्स हम लोग पढ़ेंगे उसका पूरा इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है। आप लोग को बहुत ही अच्छे से समझ में आने वाला है ये टॉपिक, बहुत ही क्लियरली समझ में आ जाएगा। ये देखने में बहुत ही डिफिकल्ट लग रहा होगा पर बहुत ही आसान है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो पहला जो टॉपिक है बच्चों, स्ट्रेटेजी डेवलपमेंट। तो स्ट्रेटेजी डेवलपमेंट दो टाइप का होता है, बिजनेस स्ट्रेटेजी और कस्टमर स्ट्रेटेजी। तो बिजनेस स्ट्रेटेजी में हम लोग क्या करते हैं बच्चों, अपने गोल्स को सेट करते हैं कि बिजनेस को हमें कैसे इम्प्रूव करना है। बिजनेस को इम्प्रूव करने के लिए सेल्स टीम को अच्छे से काम करना होगा, मार्केटिंग टीम को अच्छे से काम करना होगा, डिलीवरी टीम को अच्छे से काम करना, करना होगा, मैन्युफैक्चरिंग टीम को काम करना होगा, आईटी टीम को काम करना होगा। तो इन सारे टीम्स के गोल्स को, इनके सारे अचीवमेंट्स को, जो भी स्ट्रेटेजी हम बनाते हैं, एक परफेक्ट स्ट्रेटेजी हमें बनाना होता है। मीटिंग के ज़रिए या जिसके भी ज़रिए हम इसे सेट करते हैं, मीटिंग करके सारे एक चीज़ों पे हम डिस्कस करते हैं कि हमें अपने बिजनेस को कैसे इम्प्रूव करना है। तो स्ट्रेटेजी यहाँ पे सेट की जाती है कस्टमर को पॉइंट ऑफ रेफरेंस रख के, ताकि हमारे कस्टमर एक्वायर हमारे पास आए और जो हमारे पास पहले से कस्टमर है वो हमारे पास रिटेन रहें। जैसे कि मान लीजिए बच्चों कि अगर कोई प्रोडक्ट पहले से मार्केट में अवेलेबल है, वॉशिंग मशीन अगर हम लोग मैन्युफैक्चर कर रहे हैं अपने कंपनी में, वो तो मार्केट में पहले से अवेलेबल है। अगर हम सेम टाइप्स के फीचर्स वाले प्रोडक्ट को बनाएंगे, सेम टाइप की वारंटी देंगे, सेम सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे, तो वो मार्केट में चलेगा, लेकिन उतनी इफिशिएंटली वो नहीं चलेगा। अगर हम उस प्रोडक्ट में कुछ फीचर्स को नए ऐड कर दें, उसके कुछ सर्विसेज को हम बढ़ा दें, अच्छी अपनी सर्विसेज को बढ़ा दें या वारंटी को बढ़ा दें, अगर मार्केट में साल भर की वारंटी दे रहा है और हम तीन साल की दे दें, तो जब हम प्रोडक्ट्स को लॉन्च करेंगे तो वो प्रोडक्ट हमारा बहुत तेज़ी से मार्केट में चलेगा। इसी तरीके से हम लोग कस्टमर स्ट्रेटेजी बनाते हैं।
कस्टमर के पोटेंशियल को ध्यान में रखते हुए कि कस्टमर ही है जो हमारे बिजनेस के वैल्यू को बढ़ा सकता है, हमारे प्रोडक्ट के वैल्यू को बढ़ा सकता है। तो कस्टमर को सेटिस्फाई करना बहुत ज़रूरी होता है बच्चों। जब हमें कस्टमर को एक्वायर करना है, उसके रिटेंशन पे फोकस करना है, तो कस्टमर को सेटिस्फाई करना ही करना है। कस्टमर के वैल्यू को ऐड करना है। तो कस्टमर की वैल्यू को कैसे ऐड करेंगे हम लोग? जब उसे प्रोडक्ट बढ़िया देंगे, अपने स्ट्रेटेजी हम अच्छी रखेंगे, अपनी प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी रखेंगे, वारंटी अच्छी देंगे, सर्विसेज अच्छी देंगे, तो इस तरीके से स्ट्रेटेजी को सेट किया जाता है, बिजनेस स्ट्रेटेजी और कस्टमर स्ट्रेटेजी को, जिससे हमें बहुत ही हेल्प मिलता है। तो इसमें हम लोग चार तरीके के रूल्स, तीन तरीके के रूल्स फॉलो करते हैं। पहला क्या है कि बिजनेस स्ट्रेटेजी जो है हमें ये अंडरस्टैंडिंग समझने को देता है कि हमें किस प्रोडक्ट को लॉन्च करना है। कस्टमर स्ट्रेटेजी हमें ये बताता है कि हम प्रोडक्ट्स को किस तरह डिज़ाइन करें, किस तरह के प्रोडक्ट्स को लॉन्च करें और जो है हमें किस तरीके के चेंजेस करना है कस्टमर के नीड्स के हिसाब से। तो ये जो स्ट्रेटेजी डेवलपमेंट है, इससे हमें ये हेल्प मिलता है। अगला जो प्रोसेस है बच्चों, वैल्यू क्रिएशन प्रोसेस। तो वैल्यू क्रिएशन प्रोसेस में हम लोग क्या करते हैं बच्चों, जब हमें वैल्यू को क्रिएट करना है तो बिजनेस के वैल्यू को बढ़ाना है और कस्टमर के वैल्यू को भी बढ़ाना है, दोनों पॉइंट्स पे ध्यान देंगे यहाँ पे। जैसा कि हमने देखा कि स्ट्रेटजी डेवलपमेंट में हमने बिजनेस स्ट्रेटजी सेट की और कस्टमर स्ट्रेटजी को सेट किया। तो स्ट्रेटजी हमने इसलिए बनाया ताकि हम वैल्यू क्रिएट कर सके अपने बिजनेस के लिए और कस्टमर के लिए। बिजनेस के लिए वैल्यू कैसे ऐड होगा? जब हम अपने प्रोडक्ट्स को वैल्यूएबल बनाएंगे जो कि कस्टमर के लिए वैल्यूएबल हो, उन्हें वैल्यूएबल लगेगा, तभी हमारा कस्ट जो बिजनेस है उसमें वैल्यू ऐड होगा। तो इन बातों को आप लोग को बहुत ही अच्छे से समझना आना है। जैसे कि आप यहाँ पिक्चर्स में देख रहे होंगे कि वैल्यू क्रिएट की जा रही है, यानी कि मनी जो है वो ऐड की जा रही है, बढ़ाई जा रही है। तो मनी या वैल्यू को बढ़ाने के लिए, ऐड करने के लिए क्या हमें करना होगा, कुछ ऐसी चीज़ें करनी होंगी जो कि अलग हो, मार्केट में जो चीज़ें चल रही हैं उससे डिफरेंट हो। अगर हम अच्छी प्रोडक्ट्स दे रहे हैं तो प्राइस को कम करना होगा। प्राइस अगर पहले से प्रोडक्ट्स का महंगा है मार्केट में, जैसे मान लीजिए अगर आईफोन जो मार्केट में आया है या जो एंड्रॉयड फ़ोन मार्केट में चल रहा है, सैमसंग हो गया या ओप्पो हो गया, ये तो नए आए हैं, मोटोरोला हो गया, नोकिया हो गया, तो इनका रेट जो है बहुत हाई होता है। लेकिन एमआई जो कंपनी आ गई, लॉन्च कर दिया, इसने क्या किया कि फीचर्स इतने दे दिए मोबाइल में और रेट इतना सस्ता रखा कि एमआई आज का टॉप मोस्ट ब्रांड बन गया है और सबसे ज़्यादा बिकने वाला फ़ोन बन गया है। तो इसी तरीके से जब तक आप कुछ नई चीज़ें नहीं करेंगे, नई क्रिएटिविटी नहीं करेंगे, तो आप वैल्यू ऐड नहीं कर सकते हैं। जो चीज़ें पहले से मार्केट में चल रही है हम वही मैन्युफैक्चर कर दें तो मार्केट में उतनी इफिशिएंटली वो नहीं चलेगी। तो हमें कुछ फीचर्स को, नए फीचर्स को ऐड करना होता है जो कंपनी के वैल्यू को बढ़ाए और कस्टमर के वैल्यू को भी बढ़ाए। कस्टमर की वैल्यू बढ़ेगी जब कस्टमर को प्रोडक्ट हमारा वैल्यूबल लगेगा तभी हमारा बिजनेस का वैल्यू बढ़ेगा। और बिजनेस के वैल्यू को बढ़ाने के लिए, कस्टमर के नीड्स को समझने के लिए, अंडरस्टैंड करने के लिए हम लोग स्ट्रेटेजी बनाते हैं और वैल्यू क्रिएशन में हम लोग वैल्यू क्रिएट करते हैं। अगला जो प्रोसेस है बच्चों, मल्टी चैनल इंटीग्रेशन प्रोसेस। तो मल्टी चैनल इंटीग्रेशन प्रोसेस में हम लोग क्या करते हैं, जैसा कि हमने आपको इंट्रोडक्शन में बताया कि इसमें सारी चीज़ों को इंटीग्रेट किया जाता है। तो ये कैसे वर्क करता है, जो भी आउटपुट हमको वैल्यू क्रिएशन से मिल रहा है, स्ट्रेटेजी डेवलपमेंट से मिल रहा है, उसके आउटपुट्स को इसमें इनपुट की तरह डालते हैं और ये सारी चीज़ों को इंटीग्रेट कर देता है। यानी कि आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे मैंने आपको एग्जांपल में बताया कि जो भी अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या वेबसाइट्स हम लोग ऑनलाइन मार्केटिंग करते हैं, ऑनलाइन मार्केटिंग में सारी चीज़ें सिंगल क्लिक पे मौजूद होती हैं। चाहे आप सिलेक्शन करिए किसी भी प्रोडक्ट्स का, या कस्टमाइजेशन करिए, या उसका फिल्ट्रेशन करिए, या आप पेमेंट करिए, या फिर डिलीवरी का जो शिपिंग का जो ऑप्शंस होते हैं, तो सारी चीज़ें सिंगल क्लिक पे हो जाती हैं बच्चों। तो मल्टी चैनल इंटीग्रेशन जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। इससे क्या होता है कि कस्टमर हमारा खुश हो जाएगा। अगर हम अलग-अलग ऐप बनाते हर एक प्रोसेस के लिए तो कस्टमर को क्या होता, बहुत ही टाइम लगता चीज़ों को करने में। वो क्या होता कि यहाँ पे शॉपिंग करना प्रेफर नहीं करता, लेकिन हमने जब चीज़ों को उसमें इंटीग्रेट कर दिया तो वो क्या है, उससे कस्टमर का टाइम बचा। तो टाइम को बचाना आज के टाइम में बहुत ही इम्पोर्टेंट है। टाइम, हर एक व्यक्ति इतना बिजी है आज के टाइम में कि उसको टाइम नहीं है कोई भी चीज़ करने के लिए। तो कस्टमर के टाइम को बचाना यहाँ पे बहुत ही ज़रूरी है बच्चों। तो इसीलिए हम लोग मल्टी चैनल इंटीग्रेशंस करते हैं जो कि कस्टमर के वैल्यू को ऐड करे, जैसे कि वैल्यू प्रोपोजिशंस हो गया या वैल्यू असेसमेंट हो गया। तो इन तरीके से हम वैल्यू को, एक्टिविटीज़ को इंगेज करते हैं कस्टमर को। सारी चीज़ें जितने भी टास्क यहाँ पे किए जाते हैं, सारे एक्टिविटी को एक ही जगह इंटीग्रेट किया जाता है। यहीं से हम डायरेक्टली हर चीज़ों को समझ सकते हैं। अगला जो प्रोसेस है बच्चों वो है परफॉर्मेंस असेसमेंट प्रोसेस। तो अब क्या है, परफॉर्मेंस असेसमेंट प्रोसेस जो है ये कैसे काम करेगा? जो भी आउटपुट था स्ट्रेटेजी डेवलपमेंट का, वैल्यू क्रिएशन का, वो मल्टी चैनल में आ गया। अब मल्टी चैनल इंटीग्रेशन का जो आउटपुट है वो इनपुट का काम करेगा परफॉर्मेंस असेसमेंट में। इसमें हम लोग परफॉर्मेंस को मॉनिटर करते हैं केपीआई के थ्रू, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर का इस्तेमाल करते हैं जो कि परफॉर्मेंस को मॉनिटर करने में बहुत ही हेल्पफुल है। जैसा आप देख रहे होंगे ऑब्जेक्टिव्स, मेजरमेंट, ऑप्टिमाइजेशन कितना किया गया, स्ट्रेटेजी, परफॉर्मेंस एंड एवोल्यूशन। तो इस तरीके से परफॉर्मेंस को मॉनिटर किया जाता है। अगला जो प्रोसेस है बच्चों, इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट और एनालिटिकल प्रोसेस।
तो इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट में क्या करेंगे हम लोग बच्चों, ये एक ऐसा पार्ट ऑफ मॉडल है जिसमें हम लोग इंफॉर्मेशन को मैनेज करते हैं। जो भी एनालिसिस हम कर रहे होते हैं, जो भी प्रोडक्ट्स का एनालिसिस या अपने कंपनी का एनालिसिस हम लोग करते हैं, चाहे वो कस्टमर से रिलेटेड हो, प्रोडक्ट से रिलेटेड हो या एम्प्लॉय से रिलेटेड हो, सारे इन्फॉर्मेशन का कैटेगराइज करके उन पे एनालिसिस करते हैं और उन पे स्टडी करते हैं ताकि अपने बिजनेस को या कस्टमर के एक्विजिशंस को हम लोग बढ़ा सकें, रिटेंशन को बढ़ा सकें। तो एनालिसिस करना कब पॉसिबल है? जब हमारे पास इंफॉर्मेशन रहेगा तो उसको भी मैनेज किया जाता है इस Payne's फाइव Process Model में, जो कि CRM को बहुत ही कारगर बनाता है, एक कॉम्प्रिहेंसिव मॉडल बनाता है और क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव मेजरमेंट के लिए हेल्पफुल बनाता है, जो कि मार्केट के कंपटीशन को जज करने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अब हम लोग देखते हैं कि Payne's फाइव Process Model के जो ये प्रोसेसेस हैं पांच, इनका एप्लीकेशन कैसे करते हैं। तो इसका जो एप्लीकेशन है बच्चों, वो ई रिटेल्स बिजनेस के लिए किया जाता है। ई रिटेल्स का मतलब होता है कि जो भी गुड्स एंड सर्विसेज हम लोग ऑनलाइन बेचते हैं वो ई रिटेल्स में आ जाते हैं। तो जब हम प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन बेचते हैं, मार्केटिंग करते हैं उसका, जैसे कि आपको मेल्स आते होंगे, आपको जब आप ऑनलाइन सर्फिंग करते हैं एडवर्टीजमेंट आते हैं, मेल्स आते हैं, आपको ऑफर्स दिए जाते हैं कि इसमें इतने ऑफर हैं, इस प्रोडक्ट पे इतना ऑफर है। तो आप वहाँ से, जैसे कि आप अगर फेसबुक भी सर्फ कर रहे हैं या इंस्टाग्राम चला रहे हैं तो उसमें ऐड आते हैं, मोबाइल के ऐड हो गए या हमारे किचन अप्लाइंसेस हो गए जो, या फिर वॉशिंग मशीन्स हो गए, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम हो गए, या हमारे कपड़े हो गए जो हम डेली चीज़ें हैं, उन सब के ऑफर्स आते हैं कि इसमें इतना डिस्काउंट है, इस तरह की चीज़ें यहाँ पे मौजूद है। तो ये हमारा सारा ई रिटेल बिजनेस में आ जाता है बच्चों। जब हम प्रोडक्ट्स का मार्केटिंग ऑनलाइन करते हैं, एडवर्टीजमेंट करते हैं, तो वो सारी चीज़ें उसमें आ जाती हैं ताकि कस्टमर को हम एंगेज रख सकें, अपने तरफ खींच सकें। तो ये ऑफर्स के जरिए किया जाता है ताकि हम कस्टमर को अपने तरफ खींच सकें, एंगेज कर सकें बच्चों। देखिए अब हम लोग समझते हैं Gartner's Competency Model क्या है। तो Gartner's Competency Model जो है ये डेवलप किया गया था एक फर्म के द्वारा, जो कि marketing research and consulting firm दोनों लोगों ने मिलकर इसका डेवलपमेंट किया था, जिसका नाम है गार्टनर इनकॉर्पोरेशंस, जिसको गार्टनर CRM मॉडल कहा गया है। तो गार्टनर जो है बच्चों, ये एक कंसल्टेंसी कंपनी फर्म है जिसका हेडक्वार्टर कनेक्टिकट में है, यूएसए में। इसके 5700 से भी ज़्यादा एसोसिएट्स हैं, 1400 रिसर्चर, एनालिटिक्स एंड कंसल्टेंट्स हैं। तो ये जो कंपनी है एक फर्म के द्वारा बनाई गई है, कंसल्टेंसी एजेंसी के द्वारा बनाई गई है। इन्होंने 8 कंपनीज का सिलेक्शन किया और उस कंपनी के year after year revenue growth को ऑब्जर्व किया, उसकी जो इंक्रीमेंट है, उसका जो रैंकिंग है, किस तरीके से कंपनी ग्रोथ कर रही है, उन चीज़ों को एब्जॉर्ब करने के बाद ये मॉडल गार्टनर के द्वारा बनाया गया था, जो कि एक कंसल्टिंग फर्म है। तो जो 8 कॉम्पिटेंसीज है बच्चों, वो है हमारा Vision, strategy, matrix, collaboration, customer experience, process, information and technology. जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे बच्चों, जो विजन है तो सीआरएम विजन मतलब हमारा फोकस किस चीज़ पे होना चाहिए, हमारा एम क्या होना चाहिए, तो लीडरशिप, सोशल वर्थ और वैल्यू प्रपोजिशंस पे ये फोकस करता है। और जो स्ट्रेटेजी है, स्ट्रेटेजी में हम लोग ये सेट करते हैं कि हमारे कंपनी का जो ऑब्जेक्टिव है वो क्या होना चाहिए, सेगमेंट्स क्या हैं, इफेक्टिव इंटरेक्शन हम लोग कैसे करें कस्टमर के साथ, इन सारी चीज़ों को हम लोग इसमें देखते हैं। और सीआरएम प्रोसेस में हम लोग कस्टमर के लाइफ साइकिल को देखेंगे और जो नॉलेज मैनेजमेंट है उसको देखेंगे, जो भी इंफॉर्मेशन हमारे पास है उसको कैसे उसको मैनेज करें। वैल्यूड कस्टमर एक्सपीरियंस, जो भी कस्टमर का एक्सपीरियंस वो शेयर कर रहा है वो हमारे लिए वैल्यूबल है, तो इसमें हम लोग फीडबैक भी बहुत ज़रूरी होता है, कस्टमर सेटिस्फैक्शन बहुत ज़रूरी होता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला जो है बच्चों, ऑर्गेनाइजेशन कोलैबोरेशन, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है यानी कि किस तरीके से वहाँ पे कोलैबोरेशन हो रहा है, या वो कल्चर से रिलेटेड है, स्ट्रक्चर से रिलेटेड, या कस्टमर कॉम्पिटेंसी से रिलेटेड हो, या इंसेंटिव से, या फिर कंपेंसेशन हो गया, एम्प्लॉयज़ कम्युनिकेशन किस तरीके से कम्युनिकेट कर रहा है, पार्टनर्स कौन है, हमारे सप्लायर्स कौन है, इन चीज़ों पे फोकस करते हैं। और सीआरएम इंफॉर्मेशन, कितनी इंफॉर्मेशन हमारे पास मौजूद हैं, जो भी डाटा है उसकी एनालिसिस की जाती है, one view across a channel. और जो सीआरएम टेक्नोलॉजी है, एप्लीकेशंस जो है, आर्किटेक्चर है, इंफ्रास्ट्रक्चर, सीआरएम की जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल आज हम लोग कर रहे हैं, बिना टेक्नोलॉजी के कोई भी चीज़ पॉसिबल नहीं है बच्चों। और सीआरएम मैट्रिक्स पे ध्यान देते हैं, कॉस्ट टू सर्व, जो सर्विस दी जा रही है वो इसकी कॉस्ट क्या पड़ रही है, सेटिस्फैक्शन लेवल कितना है हमारे कस्टमर्स का, कितने लॉयल हमारे कस्टमर हमारे पास हैं, और सोशल कॉस्ट भी हम लोग यहाँ देखते हैं। तो इंट्रोडक्शन आप लोग को समझ में आ गया होगा बच्चों। एक एक करके हम लोग एक एक पॉइंट्स को समझेंगे कि किस तरीके से ये कॉम्पिटेंसी मॉडल गार्टनर कंपनी के द्वारा बनाया गया था, जो भी कंसल्टेंसी फॉर्म थी, ये मतलब अगर ये जो कॉम्पिटेंसी एट कॉम्पिटेंसी ये फॉलो करता है गार्टनर मॉडल, तो जो भी बिजनेस ये एट कॉम्पिटेंसीज को फॉलो करेगा, ये मतलब वो हंड्रेड परसेंट सक्सेस उसको होना ही होना है, क्योंकि ये आठ कंपनीज के ग्रोथ को ऑब्जर्व करके उसकी परफॉर्मेंस मैट्रिक्स को देख के बनाया गया था। तो पहला जो पॉइंट है बच्चों वो है सीआरएम विजन, यानी कि इसमें हम लोग फोकस करते हैं, एक स्पेस क्रिएट करते हैं कस्टमर के मैनेजमेंट के लिए, ताकि हम अपने बिजनेस को विजुअलाइज कर सकें, सीआरएम प्रोसेस को विजुअलाइज कर सकें। तो इसके लिए हमें एक लीडर की ज़रूरत पड़ती है। तो लीडरशिप इसमें यहाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। कोई भी लीडर किसी भी चीज़ को और बिजनेस को रन करने के लिए यहाँ पे ज़रूरी होता है। किसी भी चीज़ को, जैसे कि एक टीम में कैप्टन होता है जो पूरे टीम को कंट्रोल करता है, उसी तरीके से किसी भी बिजनेस को रन करने के लिए हमें लीडर की ज़रूरत होती है। तो लीडरशिप होता है जो कि एक well defined customer value value propositions को देता है, ताकि अपने परफॉर्मेंस को हम बढ़ा सके, अपने रेवेन्यू को इंक्रीज कर सके, अपने कस्टमर को सेटिस्फाई करते हुए।
बिना आप कस्टमर को सेटिस्फाई किए रेवेन्यू को नहीं बढ़ा सकते। तो वैल्यू प्रोपोजिशंस का मतलब अभी तक आप लोग को समझ में आ गया होगा कि जो भी गुड्स या सर्विसेज हम लोग दे रहे हैं तो यहाँ पे विजन सेट किया जाता है। और दूसरा जो है सीआरएम स्ट्रेटजी, तो सीआरएम स्ट्रेटजी में क्या करते हैं कि हम लोग एक स्ट्रेटजी बनाते हैं, सेट करते हैं कि हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हमारा फोकस क्या है। तो फोकस हमारा किस पे होता है, कस्टमर मैनेजमेंट, उसका सेगमेंटेशन और जो वैल्यू प्रपोजिशन हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इन चीज़ों को फोकस करके इनका ऑब्जेक्टिव निकाल के कि हम लोग को जैसे मान लीजिए अगर हमें मार्केट में उतरना है तो मार्केट में उतरने के लिए हमें मार्केट में पहले समझना होगा कि किस तरह के प्रोडक्ट्स बिक, बिक रहा है। अगर हम इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम से डील कर रहे हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम से जब हम डील करेंगे या हम शॉप ओपन करेंगे या हम शोरूम खोलेंगे, तो अगर एलजी की कंपनी की शोरूम खोल दिए तो हमें ये देखना होगा कि मार्केट में एलजी का जो रिव्यू है, जो उसकी वैल्यू प्रपोजिशंस हैं, गुड्स जो पहले से कस्टमर्स लेके रखे उनका एक्सपीरियंस कैसा है, उनका वैल्यू किस तरीके से कम जो प्रोडक्ट है वो ऐड कर रहा है, किस तरीके से वो सर्विसेज को प्रोवाइड कर रहा है, तभी ना उस कंपनी की तरफ हम घुसेंगे, नहीं तो हम दूसरे कंपनी की तरफ जाएंगे। अगर एलजी अच्छी सर्विस प्रोवाइड नहीं कर रहा होगा तो हम सैमसंग की तरफ जाएंगे। तो कंपनी जो क्या करती है, जो एलजी कंपनी है, अब हम लोग कंपनी को देखते हैं, तो एलजी कंपनी क्या की है कि अपनी सर्विसेज को इतनी अच्छी कर दी है कि आज एलजी सिर्फ नाम से बिकता है, लाइफ्स गुड, मतलब आपकी ज़िंदगी अच्छी हो जाएगी, उसके उसका जो कलमा है, तकिया कलाम जो है लाइफ्स गुड, तो एलजी का फुल फॉर्म होता है लाइफ, यानी कि आपकी लाइफ अच्छी हो जाएगी। अगर आप एलजी के प्रोडक्ट्स को यूज करोगे, वॉशिंग मशीन, टीवी हो गए, तो इसके सर्विसेज बहुत अच्छे हैं बच्चों, इसीलिए ये कंपनी अभी तक टिकी हुई है। तो कस्टमर को जब इन्होंने सेटिस्फाई किया, वैल्यू मतलब प्रपोजिशन कस्टमर वैल्यूएबल प्रोडक्ट्स को दिया, तो आज ये ब्रांड बन गया है। तो स्ट्रेटेजी हमें सेट करना बहुत ज़रूरी होता है, तो इससे हमें ऑब्जेक्ट तो ताकि हम जो प्रोडक्ट्स दे रहे हैं या वैल्यू प्रपोजिशन दे रहे हैं वो हमारे लिए इफेक्टिव हो, हमारे बिजनेस के रेवेन्यू को बढ़ाने में काम करे। अगला जो पॉइंट है बच्चों, वैल्यू कस्टमर एक्सपीरियंस, मतलब कस्टमर कैसा एक्सपीरियंस कर रहा है हमारे प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने के बाद, पॉजिटिव एटीट्यूड है कि नेगेटिव एटीट्यूड है। नेगेटिव एटीट्यूड होगा तो हमारे प्रोडक्ट्स के लिए नुकसानदायक है, हमारे कंपनी के लिए भी नुकसानदायक है। हमें अपने फीडबैक अगर नेगेटिव होगा, अगर कोई प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करने के बाद नेगेटिव फीडबैक दे रहा है, इसका मतलब हमें इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, तो इससे कंपनी ग्रोथ में भी हेल्प मिलता है। तो फीडबैक यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है बच्चों, जिस पे ध्यान दिया जाता है। इसलिए आपको कभी देखा होगा जो कंपनी के आप प्रोडक्ट्स को लेते हैं तो आपको फ़ोन करके रिव्यू लिया जाता है, फीडबैक लिया जाता है कि सर आप ये प्रोडक्ट कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है, आप ये प्रोडक्ट जो इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, आप उस सेटिस्फाई हैं कि नहीं है। इन चीज़ों का रिव्यू लेना बहुत ज़रूरी होता है ताकि अपने प्रोडक्ट्स को और अपने बिजनेस को हम बढ़ा सकें।
अगला जो पॉइंट है बच्चों, ऑर्गेनाइजेशनल कोलैबोरेशन। तो ऑर्गेनाइजेशनल कोलैबोरेशन में क्या होता है कि जो भी कल्चरल फैक्टर्स हैं, सोशल फैक्टर हैं, जो कि हम इसमें कस्टमर ओरिएंटेड बिजनेस को हम फोकस कर रहे हैं, तो इसमें हम लोग कस्टमर पर ज़्यादा फोकस करते हैं, कस्टमर के एक्सपीरियंस को फोकस करते हैं ताकि वो अच्छा हो सके, कस्टमर को सेटिस्फाई करते हैं, उसको वैल्यू वैल्यूएबल प्रोपोजिशंस मिले उसको फोकस करते हैं। तो ऑर्गेनाइजेशन कोलैबोरेशन में क्या होते हैं कि जो भी फैक्टर्स इसको अफेक्ट कर रहा है उसको हम लोग कैसे ट्रांसफॉर्म करें। जो भी हमारे पास स्टाफ्स हैं, जो भी हमारे पास सप्लायर्स हैं, जो हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, जो हमारे पार्टनर्स हैं, शेयर होल्डर्स हैं, वो कितनी एफिशिएंटली वर्क कर रहे हैं। क्योंकि सेल्स टीम जो है बच्चों और मार्केटिंग टीम है, इनका बहुत बड़ा हाथ होता है मार्केट में प्रोडक्ट्स को चलाने के लिए, ताकि क्योंकि यही एक टीम होती है जो प्रोडक्ट्स का एडवर्टीजमेंट करती है। तो प्रोडक्ट्स का एडवर्टीजमेंट अगर ये अच्छे से नहीं करेगी, अपने प्रोडक्ट्स के बारे में नहीं अच्छे से बताएगी, तो कैसे प्रोडक्ट्स बिकेगा। तो प्रोडक्ट्स के बारे में डिटेल्ड एनालिसिस करना होता है। तो हम लोग क्या करते हैं कि अपने ऑर्गेनाइजेशन जो स्टाफ वर्क कर रहे हैं, आईटी डिपार्टमेंट जो डाटा को एनालाइज कर रहा है, जो प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स को बना रहा है, प्रोडक्ट्स जो टीम है उसको मैन्युफैक्चर कर रहा है, इन चीज़ों पे ध्यान दे रहा है, इनकी हम लोग कोलैबोरेशंस को देखते हैं कि ये कितने कारगर हैं, टीम किस तरीके से वर्क कर रही है। जो लीडर होता है, मैनेजर होता है, इन चीज़ों को ऑब्जर्व करता है, एनालाइज करता है कि कहाँ पे फॉल्ट आ रहा है। अगर हमारा कंपनी नीचे जा रहा है ग्रोथ, उसकी रेवेन्यू नीचे जा रही है, तो क्या वजह है, किस वजह से हमारा जो किस टीम में फॉल्ट है, या अगर टीम में फॉल्ट नहीं है, हमारा सेल सब टीम अच्छे से वर्क कर रहा है, तो हमारे किस प्रोडक्ट में फॉल्ट आ रहा है, किस प्रोडक्ट के वजह से हमारा कंपनी का ग्रोथ जा रहा है। क्योंकि अगर हम कोई एक प्रोडक्ट भी अगर ख़राब बना देंगे तो हमारे कंपनी की वैल्यू डाउन हो जाती है। इसी तरीके से हमें प्रोडक्ट्स को अच्छा रखना ही होता है। जब हम एक बार वैल्यूएबल ब्रांड बन जाते हैं मार्केट में, तो अपने ब्रांड को मेंटेन रखने के लिए हम क्या करते हैं, अपने प्रोडक्ट्स को अच्छे से अच्छा बनाते हैं। जैसे एप्पल जो कंपनी है, मैंने पहले भी लेक्चर्स में बताया बच्चों, एप्पल कंपनी कभी भी ये नहीं चाहेगी कि उसकी वैल्यू डाउन हो, वो हमेशा अपनी वैल्यू को बढ़ाने के बारे में सोचेगी। तो अगर कोई कस्टमर जो है वो उससे डिमांड करे कि आप हमें कम मेगापिक्सल का कैमरा दीजिए, कम रैम दीजिए, कम स्टोरेज मेमोरी दीजिए और हमें सस्ता करके दीजिए, तो वो नहीं बनाएगी। इस इसलिए नहीं बनाएगी क्योंकि उसके पास ऐसे कस्टमर्स मौजूद हैं जो कि उससे अपर डिमांड करते हैं और उसकी वैल्यू को ऐड करते हैं, तो वो कभी भी अपने वैल्यू को घटाना नहीं चाहेगी। तो जो भी कंपनी ब्रांड बन जाता है बच्चों, वो हर एक टीम पे, हर एक एम्प्लॉय पे फोकस करता है, हर एक डिलीवरी सेक्शन हो गया, चाहे वो रिटर्न पॉलिसी हो गया, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग हो गया, हर एक टीम पे वर्क करती है अच्छे से, ताकि हर एक एम्प्लॉय जो है उनका परफॉर्मेंस अच्छा हो सके। तो ये ऑर्गेनाइजेशनल कोलैबोरेशंस की वजह से होता है। अगला जो पॉइंट है बच्चों, CRM प्रोसेस, तो जो भी प्रोसेसेस इन्वॉल्व हैं, यानी कि जो हम प्रोडक्ट्स को बना रहे हैं, इन सारे प्रोसेस को आपने मैंने डिटेल में बताया ही आपको कि सारे जो टीम है वो अच्छे से वर्क करेगी। तो इसमें हम लोग CRM प्रोसेस में देखते हैं कि कस्टमर का जो लाइफ साइकिल है वो कितना है, कितना वो हमारे पास रिटेन रह रहा है, यानी कि कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू भी यहाँ पे निकालते हैं हम लोग। हाइपोथेटिकली ये मान लेते हैं कि कस्टमर हमारे पास रिटेन रहेगा तो उसके लाइफ साइकिल को भी हम लोग यहाँ मेंटेन करते हैं प्रोसेस में। कस्टमर हमारे तरफ कितना एंगेज हो रहा है, कितना वो हमारे से दूर जा रहा है, इन सारी चीज़ों को यहाँ पे एनालाइज किया जाता है और प्लानिंग की जाती है कि कस्टमर हमारे पास आएँ। ये हम इसमें फोकस होता है कि कस्टमर हमारे पास आएँ और सेटिस्फाइड हों और हमारे प्रोडक्ट्स जो है अच्छे से बिकें और रन हों, ताकि हम अपने फीचर्स को और भी बढ़ा सकें और अपने कंपनी का ग्रोथ इंक्रीज कर सकें। तो हम जो है कस्टमर लाइफ साइकिल को ऑब्जर्व करते हैं और इसमें ये प्लानिंग करते हैं कि कस्टमर हमारे पास आए। अगला जो है बच्चों कस्टमर इन्फॉर्मेशंस। तो कस्टमर इन्फॉर्मेशन में क्या करते हैं हम लोग, हम लोग जो भी इन्फॉर्मेशंस हमारे पास मौजूद है उसको कस्टमाइज करते हैं और एनालाइज करते हैं और कस्टमर के नीड्स को समझते हैं और उसको, उसका सॉल्यूशन कैसे निकाला जाए, इन बातों को हम लोग ध्यान देते हैं। जैसे मान लीजिए अगर हमने कोई प्रोडक्ट्स को लॉन्च किया, जैसे शू लॉन्च किया, तो शू जब हमने लॉन्च कर दिया तो वो प्रोडक्ट अगर मार्केट में नहीं चल रहा है तो हमें ये समझना पड़ेगा, जो भी हमें इंफॉर्मेशन डाटा मिल रही है उससे रिलेटेड, उनको एनालाइज करके हमें ये समझना पड़ेगा कि ये शू क्यों नहीं मार्केट में चल रहा है, इसमें क्या कमी है, कैसे हम कस्टमर के नीड्स को सेटिस्फाई करें, उनको सर्विस अच्छा प्रोवाइड करें, उन, उनके मन मुताबिक हम प्रोडक्ट्स को दें। तो यहाँ पे हम कंपनी की वैल्यू की बात करते हैं, जो भी वैल्यूएबल कस्टमर होता है उससे रिलेटेड प्रोडक्ट्स को हम बनाते हैं और उन कस्टमर्स के सजेशंस को भी लेते हैं जो हमारे कंपनी के लिए वैल्यूएबल कस्टमर्स हो गए। यहाँ पे जो है बच्चों इन्फॉर्मेशंस को मैनेज करना बहुत ही ज़रूरी होता है ताकि हम क्वालिटी दे सकें। जो भी डाटा हमारे पास मौजूद है इससे हमें क्या होता है, जो भी इंफॉर्मेशन डिसीजंस मेकिंग, यानी कि बड़े बिजनेसेस में, बड़े डिसीजंस में जब हम कंपनी की ग्रोथ के लिए बड़े डिसीजंस लेंगे तो इंफॉर्मेशंस को जब हम मैनेज किए रहेंगे, उसका एनालिसिस किए रहेंगे, तो डिसीजन में हेल्प करेगा, डेवलपमेंट में हेल्प करेगा, रेवेन्यू ग्रोथ में हेल्प करेगा। तो इन सारी चीज़ों को हम ध्यान देते हैं। जैसे आप यहाँ देख रहे होंगे कि कस्टमर लाइफ साइकिल जो है किस पे डिपेंड है, रीच, यानी कि कस्टमर हमारे पास कैसे पहुँच रहा है, एक्विजिशंस, कन्वर्जन किस तरीके से हो रहा है, रिटेंशन कितना है और कितने कस्टमर लॉयल है हमारे पास। ये लाइफ साइकिल होता है कस्टमर का। CRM प्रोसेस में क्या आ जाएगा, जनरेट अ ब्रांड अवेयरनेस, मतलब जो भी हम प्रोडक्ट बना रहे हैं, ब्रांड बना रहे हैं, उसकी अवेयरनेस को जनरेट कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए उसकी इंफॉर्मेशन, उसका मार्केटिंग कीजिए, एडवर्टीजमेंट कीजिए। Acquire a lead, lead acquire करना यानी कि लीड लेना, कहाँ हमें फोकस करना है, किन कस्टमर्स को फोकस करना है, उस पर ध्यान देना है। और convert a lead into customer, जो लीड है हमारे लिए उसको कस्टमर में कन्वर्ट करिए, यानी कि प्रोडक्ट्स को आप बेचिए, तभी तो वो कस्टमर बनेगा हमारा। और जो है प्रोवाइड अ सुपीरियर सपोर्ट, यानी कि सबसे बेस्ट सर्विस और बेस्ट सपोर्ट देना है उस कस्टमर को, ताकि वो हमारे से संतुष्ट हो जाए इतना कि दूसरे कंपनी के पास जाए ही ना। और जो पांचवा है drive and up sell the referrals, जो भी अगर हम मोबाइल फोन फ़ोन बेच रहे हैं तो उसके साथ अगर हम हेडफोन बेच सकते हैं या पेन ड्राइव बेच सकते हैं तो उसको बेचिए, अप सेलिंग करिए। अप सेलिंग तो मैंने आपको बताया ही कि प्रोडक्ट्स को बेचना, अप सेल करना साथ में। अगला आप देख रहे होंगे कि सीआरएम जो प्रोसेस है इसमें क्या करते हैं हम लोग, कस्टमर के डाटा को कलेक्ट करते हैं, एनालाइज करते हैं और टारगेट को आइडेंटिफाई करते हैं, फिर हम डेवलप करते हैं कि हमें कहाँ जाना है और उसको इम्प्लीमेंट कर देते हैं इस प्रोसेस में। ठीक है बच्चों, अगला जो प्रोसेस है सीआरएम टेक्नोलॉजी। तो सीआरएम टेक्नोलॉजी क्या है? ये आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का मतलब हो गया, यानी कि जो भी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हम सीआरएम में कर रहे हैं, मॉडल में जो भी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल अपने बिजनेस को इम्प्रूव करने के लिए, अपने कस्टमर सेटिस्फेक्शन को इम्प्रूव करने के लिए टेक्नोलॉजी का ज़रूरत है। बिना टेक्नोलॉजी के क्यों नहीं कुछ भी कर सकते हम लोग। जो भी एडवांस टेक्नोलॉजी का आजकल इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि हम डाटाज को अच्छे से मैनेज कर सकें, हर एक इन्फॉर्मेशन को मैनेज कर सकें, एक एक चीज़ों को एनालाइज कर सकें, प्लानिंग कर सकें, अपने डिसीजंस को ले सकें। तो यही टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल सीआरएम में किया जाता है। जैसा आपने देखा होगा, कोई भी एप्लीकेशंस वेबसाइट आप चलाते हैं तो कितने खूबसूरती से हर एक चीज़ों को मेंटेन किया जाता है, कैटेगरी वाइज और ऑर्डर वाइज डिसाइडेड होता है हर एक चीज़। मेंटेनेंस जो होता है, इनका जो कैटेगरी, ये हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके करते हैं। तो डाटा जो हमारे पास बहुत है, लेकिन उसको कैसे मैनेज करें, टेक्नोलॉजी नहीं होगा तो, तो वही हमें हेल्प करता है मैनेज करने में। तो टेक्नोलॉजी बहुत ही ज़रूरी है बच्चों। अगला जो पॉइंट है सीआरएम मैट्रिक्स। तो सीआरएम मैट्रिक्स में हम लोग क्या क्या देखते हैं? सीआरएम मैट्रिक्स में हम लोग चर्न, कस्टमर चर्न्स देखते हैं, नेट प्रमोटर स्कोर देखते हैं, एनएसपी, रेट ऑफ रिन्यूअल देखते हैं, लेंथ ऑफ सेल्स साइकिल देखते हैं कि हमारा साइकिल कितना चला, रिटेंशन कॉस्ट देखते हैं, फर्स्ट कॉन्टैक्ट और customer life time value calculate करते हैं। तो मैट्रिक्स में सारी चीज़ें आ जाती हैं। कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू हो गया या net promoter score. Promoter score का मतलब होता है कि जो हमारे कंपनी को प्रमोट कर रहा है, हमारे प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर रहा है। अगर हमने कोई प्रोडक्ट को ले लिया, जैसे हमने वॉशिंग मशीन ले लिया, तो हम जब उससे सेटिस्फाइड हैं तो दूसरों को भी बताएंगे, तो यानी कि प्रमोशन हम आपका कर रहे हैं कंपनी का, तो वही होता है, वो भी इसमें जुड़ जाता है। तो इसमें हम लोग हर एक चीज़ पे ध्यान देते हैं, डिलीवरी से लेके प्रपोजिशन से लेके जितनी भी हमारे कैलकुलेशंस हैं, जो हमारा वैल्यू मैट्रिक्स आ रहा है, कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ है, कितना हमने किसी प्रोडक्ट के पीछे खर्च किया, उसके एडवर्टीजमेंट में कितना खर्च किया, उसके एनालिसिस में, मैन्युफैक्चरिंग में कितना खर्च हुआ, सारी चीज़ों को जोड़ने के बाद हमने उसे कितने में बेचा तो हमारा प्रॉफिट कितना हुआ, सारा कैलकुलेशन जो है CRM मैट्रिक्स में किया जाता है। तो ये जो भी आठ कॉम्पिटेंसीज मैंने आपको बताया बच्चों, ये किसी भी डेवलप्ड बिजनेस जो है और बिजनेस जो ग्रोथ है उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सारे बिजनेसेस जो हैं आज के टाइम में ये आठ कॉम्पिटेंसीज को फॉलो कर रही हैं। तो गार्टनर जो कंसल्टेंसी फर्म है, इन्होंने बहुत ही सोच समझ के इस कॉम्पिटेंसीज को रखा है और इस पे मॉडल तैयार किया है ताकि बिजनेस ग्रोथ ही करे, कभी भी वो डाउन ना जाए। तो जो लिमिटेशंस है गार्टनर्स कॉम्पिटेंसी मॉडल का, ये आठ जो ब्लॉक्स हैं, विजन हो गया, स्ट्रेटेजी हो गया, ऑर्गेनाइजेशनल कोलैबोरेशंस हो गए और इंफॉर्मेशन हो गया, मैट्रिक्स हो गया, CRM प्रोसेस हो गया, ये जितने भी आठ कॉम्पिटेंसीज है बच्चों, ये हमें ये समझने में हेल्प करता है कि कस्टमर जो है हमारे बिजनेस में किस तरीके से जुड़ेगा या किस तरीके से जुड़ा रहेगा। तो बिजनेस को इम्प्रूव करने के लिए और प्रोडक्ट्स को कस्टमाइज करने के लिए, अपने बिजनेस को कस्टमाइज करने के लिए ये हमें हेल्प करता है। तो ये जो है बच्चों, गार्टनर्स कॉम्पिटेंसी मॉडल जो है वो छोटे बिजनेसेस के लिए नहीं है, छोटे बिजनेस में उतना हेल्पफुल नहीं है, उतना कारगर नहीं है। ये बड़े-बड़े बिजनेसेस जो हैं रन कर रही हैं उनके लिए हेल्पफुल है। और जो है ये एट ब्लॉक्स जो हैं एक सस्टेनेबल गुड्स क्रिएट करने में, ताकि हम अपने कस्टमर के साथ रिलेशनशिप को मैनेज कर सकें, उस प्लान को डेवलप करने में हेल्प करता है। हम अपने कस्टमर के साथ जो रिलेशनशिप है कैसे मैनेज कर रहे हैं, यानी कि CRM जो customer relationship management प्लान है उस पर फोकस करते हैं। तो प्लान जो है ये इसी आठ कॉम्पिटेंसीज मॉडल पर डिपेंडेंट होता है। इसी से हम लोग को ये आइडिया मिलता है कि कस्टमर हमारे पास कैसे रिटेन रहेगा, कैसे उसको हम लोग सेटिस्फाई करेंगे, उसकी एक्सपीरियंस हमारे लिए वैल्यूबल है, उसके फीडबैक हमारे लिए वैल्यूबल है। तो प्रोडक्ट्स को हमें उस तरीके से हमें बनाना होता है, मैन्युफैक्चर करना होता है ताकि कस्टमर जो है सेटिस्फाइड हो जाए। बच्चों देखिए, अब हम लोग समझते हैं Dendogramme टूल ऑफ CRM। ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल है CRM का, जो कि क्लस्टरिंग के लिए इस्तेमाल होता है, वो भी हायरार्किकल क्लस्टरिंग के लिए। क्लस्टर्स हमने आपको बताया था फैक्टर एनालिसिस और क्लस्टर एनालिसिस में जब हमने CRM का लेक्चर्स लिया था बच्चों, तो वही है क्लस्टरिंग यहाँ पे। लेकिन जो हायरार्किकल क्लस्टरिंग है उसको एक अलग तरीके से रिप्रेजेंट करने का ये तरीका है Dendogramme टूल, जिससे आपको previous year paper में भी इससे क्वेश्चंस आए थे बच्चों। तो इस बार उम्मीद है कि आपको मॉडल से क्वेश्चन आ सकते हैं जो मॉडल ऑफ CRM है, तो इसका आप लोग एकदम अच्छे से तैयारी करिए।
एक एक पॉइंट को मैं बता, बहुत ही अच्छे से बताऊंगा बच्चों, तो एक एक पॉइंट को आपको फोकस करना है बच्चों, एकदम स्किप नहीं करना है। तो Dendogramme जो टूल है बच्चों, ये एक ट्री रिप्रेजेंटेशन है। डेंड्रो का मतलब होता है ट्री, जो कि एक ग्रीक वर्ड है, एंशिएंट ग्रीक वर्ड से लिया गया है। डेंड्रोन का मतलब होता है ट्री और ग्रामा का मतलब होता है ड्राइंग मैथमेटिकल फिगर, यानी कि हम ट्री रिप्रेजेंटेशन करेंगे पर मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करके करेंगे, जिस तरीके से आपको यहाँ देखने को मिल रहा होगा। तो जो भी Dendogramme टूल है बच्चों, उसका हम लोग रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं, मैथमेटिकली ट्री के शेप में रिप्रेजेंट करके क्लस्टरिंग करते हैं। तो क्लस्टरिंग कैसे करते हैं, जो भी सिमिलर ऑब्जेक्ट्स होंगे जिस प्रोडक्ट से रिलेटेड, चाहे वो जब इसका हम लोग ग्रुपिंग करते हैं बच्चों, तो इसमें जो एंटाइटीज़ होती हैं या तो वो सिंगल एंटाइटीज़ होंगी या फिर ग्रुप एंटाइटीज़ होंगी। तो इनका जो हम लोग क्लासिफिकेशन करते हैं ये मेन आधार होता है इनका डिस्टेंस पे, यानी कि जो हम लोग क्लस्टरिंग कर रहे हैं या जो आइटम ले रहे हैं, जो एंटाइटीज़ ले रहे हैं, वो दूसरे से कितने दूरी पे है, तो उसी आधार पे इसका हम क्लस्टरिंग करते हैं। जैसे आप लोग यहाँ देख रहे होंगे बच्चों, A B C D E F हमने लिया है। ये जो छः हमारे एलिमेंट हैं, एंटाइटीज़ हैं, इनका हमने क्लस्टरिंग किया है, Dendogramme बनाया है ट्री के शेप में। देखिए आप, इनका ए और बी को एक क्लस्टर में रखा गया है और सी डी ई और एफ को एक अलग ही क्लस्टर में रखा गया है। तो ये दो क्लस्टर्स यहाँ पे बने हैं, दोनों अलग क्लस्टर्स हैं। तो ये जो एंटाइटीज़ है हमारे, या तो कस्टमर से जुड़ी हुई हो सकती हैं, या तो प्रोडक्ट से जुड़ी हुई हो सकती हैं, या तो बिजनेस यूनिट से जुड़ी हुई हो सकती हैं, कुछ भी हो सकती है, किसी का भी हम क्लस्टरिंग कर सकते हैं जो कि हमारे बिजनेस के लिए प्रॉब्लम रेज कर रहा है या जो भी प्रॉब्लम्स हम फेस कर रहे हैं उसके आधार पे इसका हम ट्री रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं। जैसा आप एग्जांपल हम देखे आपको बताते हैं कि ये जो क्लस्टरिंग किया गया बच्चों, इसमें आप देख रहे होंगे कि दो क्लस्टर बनाए गए हैं, एक ए बी है जो कि अलग क्लस्टर में रखा गया है और सी डी एंड एफ जो है अलग क्लस्टर में रखा गया है। तो ये जो लाइन ज्वाइनिंग है 21 आधार पर रखा गया है। ए और बी का जो लाइन ज्वाइनिंग है, तो लाइन ज्वाइनिंग ये कितनी दूरी पे है इसको हम लोग यहाँ पे देखते हैं और इसके आधार पे हम लोग इसका क्लासिफिकेशन करते हैं और क्लस्टरिंग करते हैं। और जो इनका रिप्रेजेंटेशन होता है वो हॉरिजॉन्टल Dendogramme होता है, ताकि हम इसको ऑब्जर्व करने में अच्छे से ध्यान हो। जैसे आप यहाँ देख रहे होंगे कि ऑब्जर्वेशंस जो होते हैं उनको ज्वाइंट किया जाता है लाइन के नीचे क्लस्टर में। तो यहाँ आप देख रहे होंगे कि जो जैसे कि आप समझ सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पे, अगर हम किसी कंपनी का एग्जाम्पल लेते हैं तो कंपनी में क्या होता है बच्चों, एम्प्लॉयज़ की डाटाज को एक अलग तरीके से फीड किया जाता है कि उसकी सैलरी कितनी है, उसकी बेसिक्स कितने हैं, उसको जो टी ए डी ए दिया जा रहा है वो कितना है, कितनी छुट्टी वो लेता है, क्या पोस्ट है उसकी, ठीक है। तो इसके आधार पर जो हम क्लस्टर्स बनाते हैं तो इससे हमें ये हेल्प मिलता है कि जब हमें ये जानना होगा कि कोई भी एम्प्लॉय जो है छुट्टी कब कब लिया है, तो इससे हमें मालूम चल जाएगा।
तो हमें ये जानने में हेल्प मिलता है कि कोई भी एम्प्लॉय छुट्टी कब कब लिया है, उसी पे आधार पे हम उसकी सैलरी बनाएंगे। जब मंथ एंड पे उसकी सैलरी कैलकुलेशंस होगी तो सारी छुट्टियों को भी जोड़ा जाएगा और उसको माइनस किया जाएगा। तो इन सारी चीज़ों को देखने के लिए ये क्लस्टर्स हमें हेल्प करता है। तो जो Dendogramme टूल है बच्चों, ये एक बहुत ही ऑर्गेनाइजेशनल एलिमेंट है। जैसे कि मैंने सैप सॉफ्टवेयर के बारे में आपको पढ़ाया था, तो जो कोलफील्ड है वो पहले किसी और सॉफ्टवेयर पर रन करता था, लेकिन अब सैप जो है उसमें इंक्लूड होने वाला है। तो सैप जो है वो CRM बेस्ड सॉफ्टवेयर है। तो उसमें आप लोग समझ लीजिए कि जब किसी भी एम्प्लॉयज़ का हमें डाटा कैलकुलेट करना होगा, उसकी पीएफ बनानी होगी या उसकी सैलरी बनाना होगा, तो उन सारी चीज़ों को हमें पॉइंट्स को ध्यान देना होता है। तो ये क्लस्टर हमें इस तरीके से हेल्प करता है बच्चों। देखिए अब हम लोग जानते हैं CRM में जो एक्रोनिम्स यूज किए जाते हैं, ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों। डायरेक्टली इससे क्वेश्चंस आएंगे तो एकदम आप लोग को ध्यान से समझना है। एक एक एक्रोनिम्स को हम लोग अच्छे से समझेंगे। जैसे पहला है सास। तो सास आप लोग को मैंने पहले भी बताया था कि ये एक कंपनी है, सॉफ्टवेयर है जो कि सर्विस प्रोवाइड करती है और उसको होस्ट यानी कि उसको जो चलाता है वो दूसरी कंपनी होती है। तो ये सॉफ्टवेयर सर्विस प्रोवाइड करने के लिए होता है जो कि इंफॉर्मेशंस को स्टोर करता है, जैसे कि क्लाउड में स्टोर किया जाता है। एग्जाम्पल के लिए आप हब स्पॉट मान ड्रॉप बॉक्स समझ लीजिए, या जो आप लोग अभी करंटली मोबाइल में जो फोटोज को स्टोर करते हैं ड्रॉप बॉक्स में, या गूगल क्लाउड में स्टोर करते हैं, या मोबाइल जो ओप्पो अगर है तो ओप्पो क्लाउड में स्टोर करते होंगे, या एप्पल क्लाउड में स्टोर करते होंगे। तो ये क्लाउड बेस्ड सॉफ्टवेयर हैं जो कि सॉफ्टवेयर सर्विस प्रोवाइड करती है अपने इन्फॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए। तो सास का जो फुल फॉर्म है बच्चों वो सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस है। अब दूसरा जो है I double A S, इसका फुल फॉर्म होता है इंफ्रास्ट्रक्चर एज ए सर्विस। तो इंफ्रास्ट्रक्चर एज ए सर्विस का मतलब होता है कि ये एक ऑर्गेनाइजेशंस को मैनेज करने के लिए, अपने बिजनेस रिसोर्सेज जो है उसको मैनेज करने के लिए प्रोवाइड करती है प्रोडक्ट्स को, जैसे कि नेटवर्क को मैनेज करने के लिए, सर्वर्स को मैनेज करने के लिए, डाटा स्टोरेज जो क्लाउड्स में स्टोर होते हैं उसको मैनेज करने के लिए ये प्रोडक्ट्स को प्रोवाइड करती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशंस या बिजनेस को रन करने के लिए। तो इंफ्रास्ट्रक्चर एज ए सर्विस का वर्क क्या होता है, ये ऐसे प्रोडक्ट्स को प्रोवाइड करती है जो कि हमारे ऑर्गेनाइजेशंस के बिजनेस को मैनेज करने में हेल्प करता है, जैसे कि नेटवर्क हो गया, सर्वर हो गया, या जो डाटा स्टोर हम लोग क्लाउड में कर रहे हैं उसके लिए। अगला जो एक्रोनिम है बच्चों पास। पास यानी कि P double A S platform as a service. अब ये क्या करती है, ये ऐसे प्रोडक्ट प्रोवाइड करती है जो भी किसी जो किसी बिजनेस के लिए प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है डेवलप करने के लिए, उसके बिजनेस में डेवलपमेंट हो सके, ग्रोथ हो सके, जो उसके होस्ट में कंज्यूमर्स हो सके। तो ये वैसे प्रोडक्ट्स को प्रोवाइड करती है जो कि बिजनेस के ग्रोथ में हेल्पफुल होता है।
अगला जो Acrnoym है बच्चों S F A. S F A के बारे में मैंने एक पिछले लेक्चर में बताया आपको, सेल्स फोर्स ऑटोमेशन, यानी कि इस, इसका जो फोकस होता है टोटली जो सेल्स टीम होती है उसकी एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए होती है। एस एफ ए एक सॉफ्टवेयर है जो कि सारे सेल्स के वर्क को ऑटोमेटिकली कर देती है, सेल्स टीम को एफिशिएंट बनाती है ताकि वो लेंदी वर्क्स पे ध्यान ना दे, डायरेक्टली फोकस करे सेल्स पे। इसी तरीके से अगला जो है गूगल एनालिटिक्स। तो गूगल एनालिटिक्स का इस्तेमाल हम लोग कैसे करते हैं बच्चों, जो भी गूगल्स में हम लोग सर्च करते हैं तो गूगल्स में जो सर्च करते हैं, किन चीज़ों को सर्च करते हैं, उसमें ट्रैफिक कितना है, उसका सोर्स कहाँ से आ रहा है, किस तरीके से कन्वर्जन हो रहा है, सेल्स किस तरीके से हो रहा है, इन सारी चीज़ों को मैनेज किया जाता है एक स्टैटिस्टिक्स के द्वारा जिसका नाम है गूगल एनालिटिक्स। अगला जो है बच्चों कस्टमर एक्सपीरियंस। तो कस्टमर एक्सपीरियंस तो आप लोग को पता ही है कि जो कस्टमर एक्सपीरियंस है, प्रोडक्ट्स को जब वो लेता है, किसी भी प्रोडक्ट को जब, जब वो सेटिस्फाई हो जाता है तो अपने फीडबैक को देता है, वही होता है कस्टमर एक्सपीरियंस। अगला जो है बच्चों सीटीआर। तो सीटीआर का मतलब होता है क्लिक थ्रू रेट। तो क्लिक थ्रू रेट का मतलब है कि जब ऑनलाइन मार्केटिंग आप लोग वेबसाइट में सर्फिंग करते हैं तो एडवर्टीजमेंट देखते होंगे, तो किस एडवर्टीजमेंट पे कितनी बार क्लिक किया गया है, किस प्रोडक्ट को क्लिक किया गया है, तो वो क्लिक थ्रू रेट का परसेंटेज कैलकुलेट कर लेती है जब कोई भी कंपनी अपना मार्केटिंग कैंपेन करती है। तो जब क्लिकिंग किया जाता है तभी वो क्लिक थ्रू रेट में इंक्लूड होगा, ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला जो है बच्चों पीपीसी यानी कि पे पर क्लिक। तो पे पर क्लिक का मतलब हर एक क्लिक में जितना पेमेंट किया जा रहा है, एडवर्टीजमेंट में जितना खर्च हो रहा है, जो भी पब्लिश कर रहा है, जब हम किसी गूगल पे अपना एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं, तो बच्चों जब अपना एडवर्टीजमेंट हम कर रहे हैं गूगल पे या यूट्यूब पे या फेसबुक पे, तो हमें कितना पेमेंट करना पड़ रहा है, क्योंकि हर एक क्लिक के लिए, हर एक पेज पे एडवर्टाइज करने के लिए हमें कुछ ना कुछ पे करना पड़ता है। कंपनी जब मार्केट कंपेन करती है तो अपने एडवर्टीजमेंट के लिए पे करती है, गूगल्स को, यूट्यूब को पे करती है ताकि उसका वो एडवर्टीजमेंट चलाए। इसी तरीके से पे पर क्लिक वर्क करता है, इसका जो फंक्शन है। और अगला जो है बच्चों पब्लिक रिलेशन। तो पब्लिक रिलेशन का मतलब ये होता है कि कंपनी में जो ऑडियंस आ रही है, किस तरीके का रिलेशन वो मेंटेन कर रही है, राइट टाइम पे राइट मैसेज जो भी स्पोक्स पीपल हैं जो कंपनी के बारे में बता रहे हैं, जो उसके सेल्स टीम हो गए, जो उसकी एडवर्टीजमेंट कर रही है, ये रोबोट्स नहीं होते हैं बच्चों, ये ह्यूमन बीइंग्स होते हैं जो पब्लिक रिलेशन क्रिएट करती हैं मार्केट में जाके, ये ऑडियंस को इकट्ठा करती है। तो पब्लिक रिलेशन जो है वो ऑडियंस को क्रिएट करने के लिए है और ये रोबोट्स के द्वारा नहीं किया जा सकता है। ये ह्यूमन बीइंग होते हैं जो कि हमारे पब्लिक रिलेशंस को मेंटेन करते हैं। अगला है बच्चों कैन स्पैम। कैन का होता है controlling the assault of non solicited pornography and marketing. ये यूएस के द्वारा लॉ पास किया गया था 2003 में। इसने रूल बनाया था जो भी कॉमर्शियल ईमेल्स हैं या मैसेजेस हैं जो एडवर्टीजमेंट के लिए किया जाता है या कोई भी चीज़ के लिए जो एडवर्टीजमेंट किया जाता है, तो अगर हम चाहें तो उसको देख सकते हैं, अगर हमारा पसंद नहीं है तो हम उसे नहीं देख सकते हैं। ये भी उसमें प्रोवाइड किया जाता है। जैसे आप देखे होंगे उसमें डिलीट का बटन भी होता है ताकि उसको आप नापसंद करके हटा दें। अगर आप उस एडवर्टाइजमेंट को देखना चाहते हैं तो आप रहने दें, और नहीं तो ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। तो ये यूएस ने एक लॉ पास किया ताकि जो भी फालतू के एडवर्टाइजमेंट होते हैं या बिना मतलब के एडवर्टाइजमेंट होते हैं उसको हम लोग इग्नोर कर सकें। R O I, return on investment. तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का हमने पहले ही बताया कि जो हम इन्वेस्ट कर रहे हैं उस पर कितना रिटर्न आ रहा है। तो जो परफॉर्मेंस हम लोग मेजर करते हैं, ये इफिशियंसी को और प्रॉफिटेबिलिटी को मेजर करने का एक इस, अ, क्या बोलते हैं उसको तरीका है जिसके द्वारा किया जाता है। इसका जो तरीका है, फ-, फार्मूला है, गेन फ्रॉम इन्वेस्टमेंट, जो भी हमें फ़ायदा हुआ इन्वेस्टमेंट से, माइनस कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट, जो भी हमने खर्च किया इन्वेस्टमेंट में, divided by cost of investment करेंगे तो हमें रिटर्न मिल जाएगा कि हमने जो इन्वेस्ट किया उससे हमें कितना रिटर्न मिला है। अगला जो है बच्चों L A I R, liar. तो लायर का जो फुल फॉर्म आप देख रहे होंगे यहाँ पे, listen, acknowledge, identify and reverse. Listen का मतलब होता है ये सेल्स पर्पज, जो भी सेल्स टीम होती है या मार्केटिंग की टीम होती है वो ये एब्रीवेशन से इस्तेमाल करती हैं। ये जो आप लायर देख रहे हैं, लार्क देख रहे हैं, हर्ट देख रहे हैं, लास्ट और केयर्स, इन सभी का इस्तेमाल वहीं पे किया जाता है सेल्स पर्पज के लिए। तो लायर जो होता है बच्चों, इसमें हम लोग क्या करते हैं, लिसन। लिसन मीन्स सुनना। पहले आप कस्टमर को सुनिए, क्या उसकी प्रॉब्लम्स है, क्या उसके, अ, दि-, दिक्कतें हैं, क्या सेटिस्फाई है कि नहीं है। सारी चीज़ों को सुनने के बाद एक्नॉलेज करना है, यानी कि उसे हमें एक अपने नॉलेज की तरह रख लेना है और उस पर एनालिसिस करना है। फिर आप आइडेंटिफाई करिए कि कौन सा कस्टमर जो है वैल्यूबल है, कौन सा कस्टमर जो है बिना मतलब चीज़ों को बोल रहा है। आइडेंटिफाई करने के बाद आप उसका जवाब दीजिए, रिवर्स दीजिए उसको, ठीक है। इसी तरीके से लार्क जो है लिसन, एक्नॉलेज, फिर उसको आप लोग एसेस करिए, रिस्पॉन्ड करिए उसके जो भी, अ, अ, क्या बोलते हैं कन्फ्यूजन्स हैं या फिर जो भी उसके कष्ट हैं, जो भी उसे दिक्कतें आ रही हैं, और कंफर्म करिए, उसको लॉक कर दिए, उसे रिस्पॉन्स क्लियर कर दीजिए। जैसे कि आप देखे होंगे कि आपसे पहले प्रॉब्लम पूछा जाता है, सुनते हैं उन लोग पहले, फिर उसे एसेस करते हैं, रिस्पॉन्ड करते हैं, बताते हैं कि नहीं सर ऐसा नहीं है, ऐसा है, फिर उसे कंफर्म करते हैं कि आप क्या आपके डाउट्स क्लियर हो गए। कंफर्मेशन जरूरी होता है, और कोई आपको मदद चाहिए या नहीं चाहिए, तो इस तरीके से कंफर्मेशन हम लोग करते हैं। हार्ट में क्या करते हैं बच्चों, हियर, इसमें वही चीज़ है, एम्पैथाइज करते हैं, यानी कि अगर उसे कोई प्रॉब्लम आ रही है, उसे सुनने के बाद हम लोग उसकी एनालिसिस करने के बाद उसे एक सांत्वना देते हैं और उससे माफ़ी मांगेंगे, अपोलोजाइज करेंगे, यानी कि जो भी दिक्कतें हुई उसके लिए सॉरी, हम जो भी आपको दिक्कतें आ रही हैं उसके लिए सर माफ़ी चाहते हैं। अगर आप किसी कंपनी का प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो आपने इस तरीके की चीज़ों को फेस किया होगा, और फिर वो रिस्पॉन्ड करते हैं और थैंक यू कह के बाय कर देते हैं, ठीक है। लास्ट में क्या करते हैं बच्चों, लिसन, एपोलोजाइज, फिर सॉल्व करते हैं और थैंक यू कहते हैं। केयर्स में क्या करते हैं, कम्युनिकेशन, अकाउंटेबिलिटी, अपनी रिस्पॉन्सिवनेस समझते हैं, एम्पैथी और सॉल्यूशन देते हैं हम लोग। फूड एफ यू डी, इसमें होता है फियर, अनसर्टेनिटी एंड डाउट। तो fear and uncertainty and doubt का मतलब होता है it is a propaganda used in sales, marketing, public relations और पॉलिटिक पोलिंग के लिए यूज किया जाता है। जो भी डर है हमारी, जो भी अनसर्टेनिटी है मार्केट में या जो डाउट है, तो वहाँ पे हम लोग उसको क्लियर करते हैं। तो इसका इस्तेमाल हम लोग सेल्स के लिए करते हैं, मार्केटिंग के लिए या पब्लिक रिलेशंस के लिए भी कर सकते हैं, पॉलिटिक्स में भी इसका इस्तेमाल होता है, पोलिंग के लिए, कल्ट्स के लिए इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं। अगला जो एक्रोनिम है बच्चों P R M. P R M का मतलब होता है पार्टनर रिलेशनशिप मैनेजमेंट। जैसे कि customer relationship मैनेजमेंट है जिसमें हम लोग कस्टमर को मैनेज करते हैं, तो पार्टनर रिलेशनशिप मैनेजमेंट में हम लोग पार्टनर्स को मैनेज करते हैं। ये एक सॉफ्टवेयर स्ट्रेटेजी है जो कि स्मूथ बिजनेस को रन करने के लिए अपने पार्टनर्स के साथ हमें हेल्प करता है अपने प्रोडक्ट्स को सेल करने के लिए। नेट प्रमोटर स्कोर एनपीएस, आपको बताया मैंने कि नेट प्रमोटर स्कोर जो है वो कस्टमर सेटिस्फेक्शन मैट्रिक पे काम करता है, जो कि मेजर किया जाता है, जीरो से दस रैंकिंग दी जाती है और ये डिपेंड करता है कि जो कंपनी है हमारा वो कैसे उसको प्रमोट कर रहा है। पीपल जो है, जो भी पीपल्स हैं या जो भी कस्टमर्स हैं वो किस तरीके से हमारे कंपनी को प्रमोट कर रहा है, जो भी हमने एडवर्टाइजमेंट दिया है प्रोडक्ट से रिलेटेड। अगला जो है बच्चों एसक्यूएल, सेल्स क्वालिफाइड लीड। जो भी हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं, जो सेल्स टीम वर्क करती है, जो क्वालिफाई कर चुकी है, यानी कि जो भी रिसर्च कस्टमर्स हैं या प्रोस्पेक्टिव्स हैं, first by an organisation marketing department की तरह काम करेगी, फिर इसको सेल्स टीम लेके जाएगा और ये नेक्स्ट प्रोसेस के लिए रेडी हो जाएगा, यानी कि सेल्स के लिए रेडी है वो प्रोडक्ट। सारे एग्जामिनेशंस किए जाते हैं प्रोडक्ट्स को लॉन्च करने से पहले, तो जब वो रेडी हो जाता है सेल्स के लिए तो वहाँ पे सेल्स क्वालिफाइड लीड हम लोग करते हैं, ठीक है बच्चों। सीटीए यानी कि कॉल टू एक्शन। सीटीए का मतलब होता है बच्चों जो भी कॉल्स किए जाते हैं आपको इंकरेज करने के लिए या आपको बताने के लिए, जो भी लिंक प्रोवाइड किए जाते हैं, बटन्स आपने देखे होंगे, ठीक है, जो भी बटन आप लोग देखे होंगे कि जो आपको इमेज दिए जाते हैं ताकि आप उस पर विजिट करें और आप देखें कि किस तरह के प्रोडक्ट्स को लिया गया है। तो जो भी कंटेंट्स आपको दिए जा रहे हैं, जो भी कॉल्स आपको प्रोवाइड की जा रही हैं, जब आप किसी चीज़ का एक्शंस लेते हो तो उसके प्रति जो कॉल आपको आता है, अगर आपने किसी प्रोडक्ट्स का एडवर्टीजमेंट देखा, जैसे मोबाइल का एडवर्टीजमेंट देखा या कार का एडवर्टीजमेंट देखा आपने, तो वहाँ पे जब आपने इन्फॉर्मेशन फिल करते हो यानी कि अपने इंटरेस्ट दिखाते हो, तो आपको कंपनी की तरफ से फ़ोन आता है कि सर आप किस तरह की गाड़ी लेना चाहेंगे, क्या रेंज है आपका, कितना बजट है आपका और क्या-क्या फीचर्स आप पसंद करते हो, कौन सी गाड़ी आपको पसंद है। तो इस तरीके के जो कॉल्स आते हैं बच्चों, ये कॉल्स टू एक्शन के द्वारा किया जाता है। तो ये लिंक हमें प्रोवाइड होता है वेबसाइट्स पे, ये टोटली ऑनलाइन मार्केटिंग के जरिए किया जाता है।
अगला जो एक्रोनिम है बच्चों ACD, ACD यानी कि ऑटोमेटिक कॉल डिस्ट्रीब्यूशन। जो भी कॉल्स लिए जा रहे हैं, जैसे ये टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में आप समझ के देखिए, अगर हम कॉल लगाते हैं और हम बोलेंगे कि हमको मार्केटिंग डिपार्टमेंट से बात करना है, तो ये कॉल डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है ये इसी के जरिए किया जाता है। या हमें एक मैनेजर से बात करना है कि अपने मैनेजर से हमें बात कराइए, तो इस तरीके का जो डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है कॉल्स का, यानी कि एक कॉल जो आप लगाओगे ये एक जगह पे लगेगा, वहाँ से फिर डिस्ट्रीब्यूट होगा जहाँ भी आप बात करना चाहते हो। तो ये जो मेंटेन करती है टेली टेलीकम्युनिकेशंस कंपनी के द्वारा किया जाता है, इनकमिंग कॉल्स को स्पेसिफिक डिपार्टमेंट में पहुंचाया जाता है। CLB और CLTV एक ही चीज़ है बच्चों, या LTV, LTV आप ले लो। कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू मैंने आपको पहले भी बताया है कि पीछे लेक्चर्स में कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू कैसे कैलकुलेट किया जाता है, यानी कि जो कस्टमर हमारे पास चला गया है आ, पास से, जो रिटेन है minus upon divided by customer retention rate, यानी कि churn rate minus retention rate upon retention rate. तो ये जो कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू ये हाइपोथेटिकली कैलकुलेट किया जाता है बच्चों। हाइपोथेटिकली ये मान के चलते हैं कि कस्टमर हमारे पास रिटेन है। इसके बारे में लेक्चर्स मैंने पहले से ही दिए हुए हैं, इसके डिटेल में समझने के लिए आप वहाँ से फॉलो कर सकते हैं बच्चों। तो CLTV भी हो गया वही चीज़, चाहे आप उसको CLB बोल लीजिए, CLTV बोल लीजिए या LTV बोल लीजिए। लाइफ टाइम वैल्यू यानी कि वो जो कंपनी कस्टमर है, कंपनी को कितना रेवेन्यू देगा, अगर वो मेंटेन रहेगा तो उसके लाइफ स्पैन जो है जब तक वो है कस्टमर हमारे पास तब तक हमारे कितना रेवेन्यू दे रहा है, कितना प्रॉफिट दे रहा है कंपनी को, इसमें ये हम लोग कैलकुलेशंस करते हैं। इसी तरीके से CRB है बच्चों, कस्टमर्स रेफरल वैल्यू। तो रेफरल मीन्स क्या होता है कि जब हम कोई प्रोडक्ट्स को लेते हैं और उसका रेफरेंस दूसरे कस्टमर को देते हैं या दूसरे पीपल्स को देते हैं। अगर हम पेन ड्राइव ले लिए हैं अपने लिए और हमें वो अच्छा लगा, एट जी बी का पेन ड्राइव हो या बत्तीस जी बी का, बोलेंगे यार तुम भी ले लो, ये बहुत ही अच्छा है और बहुत जल्दी फास्ट इसमें कॉपी पेस्ट भी होता है और काम भी ज़्यादा अच्छा करता है। तो इस तरीके से कस्टमर रेफरल वैल्यू काम करता है। तो जो भी रेफरेंस के थ्रू आते हैं वो कस्टमर रेफरल वैल्यू में ऐड हो जाते हैं, तो कंपनी इस पर रिस्पॉन्स करती है और उसको छूट देती है, यानी कि ये वर्ड ऑफ माउथ के जरिए होता है। तो यहाँ भी एक एब्रीविएशन आ गया WOM, जिसका फुल फॉर्म होता है वर्ड ऑफ माउथ, यानी कि मुंह से जो एडवर्टीजमेंट होता है, जो भी रेफरेंस दिया जाता है माउथ के जरिए, जो भी हम एडवर्टीजमेंट करते हैं या अपने प्रोडक्ट्स की बड़ाई करते हैं या कोई कस्टमर हमारे प्रोडक्ट्स की बड़ाई करे, वो वर्ड ऑफ माउथ के जरिए होता है। तो CRB में उसको हम लोग ले लेते हैं, कैलकुलेट कर लेते हैं, कस्टमर रेफरल वैल्यू उसमें इंक्लूड हो जाती है। I hope ये सारे चीज़ टॉपिक्स आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। Payne's five process model मैंने बहुत अच्छे से बताया, Gartner's Competency Model, उसके बाद Dendogramme टूल हमने पढ़ा, और एक्रोनिम्स को पढ़ा। सारे पॉइंट्स आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों। आप लोग एकदम से आप लोग को एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करना है। हमें ये उम्मीद है बच्चों कि आप लोग CRM के लेक्चर्स बहुत अच्छे से पढ़ रहे होंगे, इसीलिए मैं एक एक पॉइंट को इतनी डिटेल में बताता हूँ। और जब आपका परफॉर्मेंस इतना अच्छा होता है बच्चों, जब हम देखते हैं कि आप लोग टेस्ट सीरीज अटैम्प्ट कर रहे हैं, टेलीग्राम में जो भी हमें मैसेज कर रहे होते हैं, तो उससे हमें ये खुशी मिलती है और हमें मेहनत करने में बहुत ही अच्छा लगता है। अपने कंटेंट्स को हम प्रोवाइड करते हैं अच्छे से अच्छा बच्चों। आपका टाइम बहुत ही बचा रहे हैं। एक लेक्चर बस और आएगा बच्चों, आपके सारे CRM टॉपिक्स कवर हो जाएंगे। आप जितना से जितना हो सके उतना मेहनत करिए और आपके नंबर्स एकदम 12 में से 12 आने ही चाहिए। Thank you for watching my video. इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। इन सारे टॉपिक्स के आप नोट्स बना लीजिए या हमारे पीडीएफ को फॉलो कीजिए। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।